नमस्कोबार दोस्तों आप शपी का बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों आजके विडियो में हम बात करने वाल हैं आजके डेली राशी भ़ल की बारे में जी आज की दिन गुढोंकी स्वास्त केस्टी होंगी क्या-kya योग बनेंगे और इनका शर आपकी राशी पर क्या होगा किन-किन चीज़ों को लेकर याशी में आपको शावधान रहना होगा और कौन-कौन शरी कारे आपके लिए भागी शारी होगे या शमय आपका लब-लाइब के शारीगा श्वास्त करियर और धन के जितिकेश रहेंगी इन शवी की महत्पून जनकरे देंगी तो दोस्तों वीडियो को मिशना करें और शुरू से लेकर अंत तक जरूर देखें उस ये पले दोस्तों चैनल पर जो भी नए है चैनल को सब्सक्राइब कर लें शाथी बैल आइकन को भी प्रेश कर लें ये आपकी राशी के ओप्सियल चैनल है तो उन्हें सब्सक्राइब शरूर करें तो चलिए दोस्तों अब बात करते हैं दोस्तों खुसियां मिलती नहीं मांगने शे मंजिल मिलती नहीं राप पर रुख जाने शे परोशा रखना खुद पर और उस भगवान पर सब कुछ देता है वो शही वक्त आने पर दोस्तों खोई वी चीज अक्षर वहीं मिल जाती है जहां पर वो खोई है पर विश्वास वहां नहीं मिलता जहां पर वो खोया था जो दिखाई देता है वो हमेशा सचनी होता कहीं धोखे में आँखे हैं और कहीं आँखों के धोखे हैं विश्वास तो दर्पन है जो तो तो पहले जैसा रूप नहीं जो जोड़ो तो पहले जैसा अक्स नहीं शबी के साथ विनमर रहें पर कुछ ही के साथ अंतर रंग हो और इन कुछ को अपना विश्वास देने से पहले अच्छी तरफ प्रक लेना समयदारी इशी में है कि कभी उस व्यक्ति पर पूरा भरुशा मत कीजिए जिस पर एक बार भी धोका का चुके हैं दरसल लोगों का विश्वास पेशे से अधिक मुल्लेवान है दोस्तों हमेशा विश्वास की खिलाफ लड़ना ज्यान की खिलाफ लड़ने से तो चली इससे की साथ बात करते हैं आज की राश्विफल की देनी राश्विफल दोस्तों ये शमें आप पूरे मनोयोग दोवारा घर के शविश अधित करेंगे घर का वातारण खुश्वास बना रहेगा दोस्तों आपके मस्तिश्क में नही नही योजनाई आएंगी और दोस्तों ये शमें उनकी शभलता भी आपको प्राप्त हों तो दोस्तों ये शमें बहुत अधिक मेहनत था धकान की वज़शे कभी-कभी श्वभा में चुर्चिरापन रहेगा जिनकी वज़शे बिना बात की गुश्वा आपको आशकता है दोस्तों ये शमें शंतान की उतिदियों को भी नजर अंदाज करना आपके लिए ठीक नह दोस्तों ये शमें आपके लिए शमें दोस्तों आपके दोवरा काम में कोई बड़ी गलती ये शमें हो सकती है दोस्तों जिनका असर आपकी आर्थिक पर भी हो सकता है लेकिन दोस्तों ये गलती की वज़शे आपको कोई भी बड़ी शिक मिलने को ये शमें मिल सकता है दो दोसों यश में इस रासी के जातकों के लिए बैतरिन गरस्तितियां बने हुई है दोसों आप अपने अंदर अद्बूत उर्जा यश में मैसुल करेंगे दोस्तों आर्थिक दिती को बहतर करने के लिए बहुत यह अनुकुल समय होगा घर का बातारण बहुत यह आनंदायक और खुश्णुमा बना रहेगा इसको प्रांदोस्तों यह श में अपनी भावनों पर कंट्रूल करना बहुत तजरूरी है कभी-कभी आपके अतेदिक रोग टोक की वज़से घर के शद्द से परिशान हो सकते हैं दोस्तों कोई भी निले लेने से पहले एक बार पुनर व धस्तों की खरेदारी करने से यह श में आप परेज़ करें यह आपके लिए बैठर होंगे इसको प्रांद दोस्तों यह श में मन متाबित गतविदियों समय के यह श मही भी घर करई जोकी आगई चल कर आके लिए लाब्याएग रहेंगे दोस्तों अपने पर रिजनों की मद कुछ बातों के बारे में विबाद हो शकता है जिनकी वज़शे बागेदारी तूटने की भी आशंका बन रही है दोस्तों किशी भी चीज को पाने क्या जीद यश्मी आपको नहीं रखना चाहिए दोस्तों यश्मी आपको थोड़ी तकलिप शेवी गुजरना पड़ेगा पस्तिती में बदलाव यश्मी आपको देखने को मिलेंगे इसको प्रांदो सो यहश्य में आप अधिक से अधिक स्वमए परिजनों के साथ वहितित करने का प्रयाश करेंगे घर में किशिव धार्मिक आयोजोन समंदी योजनाई भी बनेगी दोस्तों नेतुरित करने की आपकी शमता बहुत कारिक को सुचारू रूप से पूरे भी करेंगे परन दोस्तों यसमें खर्चे के दिखता भी रहेगी जिनके वज़शी कुछ तनाव रहशकता है किसे भी बाद बाद की स्थिती में शांत रहने में ही आपका बलाई होगा दोस्तों अपने रोजमर्रा की जिंद्गी से थोड़ा बिरेक लेकर मेत्र परिवार के शाथ या फिर अपके करेबी लोगों के शाथ थोड़ा वक्त पिताना होगा जिनकी वज़शे आपको नई उड़जा प्राप्त होंगी किसी नई काम के शुरुवात शकार्तमक तरीके से होने के वज़शे मन को शमाधान मिलेगा इसको प्रांदोस्तों या नई अगर आपकी केरिर को लिकर बात करें तो युआ वयक्ति अपने कारेज श्यत्र में परगिती देख पाएंगे इसको प्रांदोस्तों या शमाई वायवशाई की दिर्शित समय उत्तम चल रहा है दोस्तों आपको अपने मेहनत वफिर उजुनाओं में उचित सफलताव हाशिल होगी तदा दोस्तों भविश्वम्नदी उजुनाओं को मुर्ट रूप दिनेम का भी आप यश्में कोशिश करेंगे इसको परांद दोस्तों यह शुमें आपके वन रखाये के लिए बहुतरी के लिए आपको अथक पर्याश करने होगे और दोस्तों आपको अपने इन पर्याशों का उचित लाभ यहे करत होगा शेरस तदा शत्ता आदिसे जूड़े कारियों में भी बहुत अधिक शाधनी रखने की आउशकता होगी क्योंकर दोस्वों यह शमे इन कारियों में नुक्षान दाएकि सुतियां बनी हुई है इसको प्रांद दोस्वों यह शमे आपके केरियर के लिए जो सेमोंगे मशनेरी और कारखाने शमंदी बिजनस के लिए फायदेमन प्रस्तियां बनी हुई है दोस्तों ध्यान रखें कि कोई करेबी व्यक्ति की कारी छित्र में करमचारियों की बीच फूट डाल सकता है इसलिए दोस्तों बहतर होगा कि शवी गत्यों पर अपनी नजर रखें इसको प्राण दोस्तों यह शमय आपके केरेर के लिए जो समय होंगे दोस्तों आपको बता दें कि वह शाय में यह शमय कड़ी महनत की आफशकता होंगी पिता या फिर पिता शमान व्यक्ति का शयोग वा फिर शलाह आपके लिए बहुती लाब दाइग रहेंगी नोकरी पैशा व्यक्तियों को काम की अधिक्ता के विज़शे यह शमय भी शमय देना पड़ सकता है इसको प्रांदोसों यह शमय आपकी लवलाइब के लिए समय होंगे दोस्तों पती पतनी की बीच मदूर शमन बने रहेंगे परंतु व्यरत के प्रेम शमनों में अपना शमय शमय नश्ट ना करें यह आपके लिए उचित होंगे इसको प्राहत दोस्तों या शमय आपकी लवलाइब के लिए समय होंगे दोस्तों परिवार की देखरेक में आपका पुर्ण शयोग रहेगा पती पतनी के आपशी शम्मन भी या शमय माधूर रहेंगे इसको प्राहन दोस्तों याश्रमे आपकी लवलाइब के लिए समय होंगे दोस्तों याश्रमे पारिवरिक वातावरंग खुश्टमा रहेगा घर के शदिस्यों के शाथ मौज मस्ती और मरणजन समंदी कारियों में भी शमय आपका वाई कितो होगा दोस्तों आपको बता दें याश्रमे आपकी लवलाइब के लिए समय होंगे पारिवरिक वातावरंग खुश्टमा रहेगा तद़ह प्रेम शमंद भी शमद मर्या दित रहेंगे इसको प्राहन दोस्तों याश्रमे अगर आपकी शौथ को लो कर बात करें तो दोस्तों अत्यदिक मेहनत की वज़शे ठकान और खमजोरी महसुद होगी दोस्तों याश्मे अपने खान पान के प्रती लापरोही ना बरतें तथा उचित आराम भी लें यह आपके लिए बैतर होंगे इसको प्रान दोस्तों याश्मे आपके स्वात के लिए जो समय होंगे दोस्तों शारिक रूप से कुछ कैम जोरी महसुद हो सकती है काम के अदिक्ता के वज़शे तनाव भी आपके उपर हावी रहेगा इसको प्राइदोस्वे यश्मे आपको बता दें आपके स्वात के लिए जोश्य होंगे दोस्वे यश्मे खांसी जो खाम और फिर बुखार के समस्या भी रह सकती है लापरवाई ना बरतें वर्तमान मोश्वम से अपना बचाव यश्मे आउश करें ये आपके स्वात के लिए बैतर होंगे इसको प्राद दोस्तों आपको बता दें कि यश्मे अनुचित खान पान की वज़र से पाचन समंदी समस्या भी रहेगी यश्मे स्वात के परती बहुत अधिक शावधानी बरतने की आवश्चता होंगी दोस्तों यश्मे आपका भा कि शाली अंक रेगा तीन